Welcome to busy life study. KVS PGT English की प्रिपरेशन कर रहे हैं हम, जहां पर हम पढ़ेंगे आज क्लास ट्वेल्व की किताब फ्लेमिंगोस का एक चैप्टर जो कि पोएम है, वो है KEEPING QUIET। इसे लिखा है पैब्लो नेरूडा ने। वो एक चिलियन पोएट थे, चिली के रहने वाले थे। उनके लाइफ को हम देखते हैं 1904 से लेकर 1973, यानी कि 1904 से 1973 तक। वो एक डिप्लोमेट थे और पॉलिटिशियन थे, जिन्होंने, जिनको 1971 में नोबेल प्राइज इन लिटरेचर मिला था। तो अगर क्वेश्चन आए कि नोबेल प्राइज इन लिटरेचर इन सब में से किसे मिला, तो पैब्लो नेरूडा पे हम लगा देंगे टिक। उन्होंने, अ, बहुत सारे, अ, वैरायटी ऑफ स्टाइल्स में, अ, पोएम्स लिखे हैं, हिस्ट्रिकल एपिक्स लिखे हैं और पॉलिटिकल मैनिफेस्टोज भी लिखा है। एक प्रोज ऑटोबायोग्राफी है उनकी एंड वो बहुत पैशनेटली उन्होंने लव पोएम्स लिखा है। और एक जो उसकी कलेक्शन है वो है 20 love poems and a song of despair, जो कि 1924 में आई थी। वो पोएट, डिप्लोमेट और पॉलिटिशियन थे। उनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क देख ले हम तो वो है 20 love poems and a song of despair, love poems, um, Canto General, the poetry of Pablo Neruda, the book of questions and I explain a few things. तो ये सारी बहुत सारे उनके, अ, हम इम्पोर्टेंट वर्क्स देखते हैं। एक और चीज़ उनके बारे में जान ले तो वो हमेशा ग्रीन इंक से लिखा करते थे, क्योंकि वो पीस चाहते थे, होप और पीस के लिए वो ये काम करते थे। वो चाहते थे कि दुनिया में अगर कहीं भी कोई झगड़ा वगड़ा हो रहा है तो वो ना हो, शांति हो ज़्यादा, ये वो चाहते थे। तो ग्रीन इंक से लिखना उन्हें अच्छा लगता था और अपने, अ, सारे क्रिएशन को वो ग्रीन इंक से ही लिखा करते थे। अब चलिए उनके इस पोएम को पढ़ लें जो कि है KEEPING QUIET। अब KEEPING QUIET को हम पढ़ते हैं। पोएम मैंने यहाँ लिख दी है ताकि आपको समझने में आसानी हो। स्टार्ट करते हैं। Now we will count to 12 and we will all keep still for once on the face of the earth. Let's not speak in any language. Let's stop for 1 second and not move our arms so much. यहाँ पर जो पोएट है वो कह रहा है कि now we will count to 12. अब हम लोग क्या करेंगे, काउंट करेंगे 12 तक और क्या करेंगे, we will all keep still, और हम लोग सारे स्टिल हो जाएंगे, चुप हो जाएंगे। फॉर वंस, एक बार, on the face of earth, इस अर्थ के लिए। Let's not speak in any language, हम लोग किसी भाषा में कोई बात नहीं करेंगे। Let's stop for 1 second, सिर्फ एक सेकेंड तक हमें स्टॉप रहना है। And not move our arms so much, और हमें अपने हाथों को नहीं हिलाना है। अब हाथों को नहीं हिलाने का मतलब है यहाँ हम अपने सारे काम जो है वो हाथ ही हिलाकर करते हैं, हाथ ही हिला के सारे काम करते हैं। प्लस हाथ हिलाना से हम मतलब है कि जो लोग युद्ध करते हैं, वॉर करते हैं, वो भी हाथों से ही गोली चलाते हैं। तो इसका यहाँ पर दो मतलब है, एक तो अपने काम बंद कर देने हैं हमें सारे, पढ़ाना लिखाना, आ, काम करना, जो भी वर्क्स होते हैं वो नहीं करना है, और युद्ध वगैरह की चीज़ें भी एक सेकंड के लिए बंद कर दी जाए। It would be an exotic moment without rush, without engine, we would all be together in a sudden strangeness. Fishermen in the cold sea would not harm whales, and the man gathering salt would look at his hurt hands. कह रहा है कि इस वक्त क्या करना होगा, it would be an exotic, क्या अगर होगा जब हम शांत हो जाएंगे और मैं एक सेकंड के लिए, और जब मैं काउंट करूँगा ट्वेल्व तक। यहाँ पे ट्वेल्व की बात इसलिए कही गई है क्योंकि ट्वेल्व मंथ होते हैं और घड़ी में भी ट्वेल्व नंबर ही होते हैं, और इसीलिए जो पोएट है वो बोलता है कि अब काउंट किया जाएगा ट्वेल्व तक और हम लोग सारे हो जाएंगे शांत। ये कितना अच्छा मौका होगा जब हम शांत हो जाएंगे। हम कौन? पूरी दुनिया, पूरे अर्थ के बारे में टुगेदर पूरा अर्थ शांत हो जाएगा विदाउट रश, जहां हमें कहीं भी रश नहीं मिलेगी, ना ट्रैफिक में रश मिलेगी, ना खुद जो हम रश में रहते हैं, हमेशा हमारा दिमाग रश में रहता है वो नहीं रहेगा, हमारा माइंड बिल्कुल स्थिर रहेगा विदाउट इंजन, जहाँ इंजन भी ना हो। We would all be together, एक साथ रहेंगे एक अचानक के स्ट्रेंजनेस में। फिशरमैन जो है वो भी मछली पकड़ना नहीं, वो, उन्हें भी उस समय अपना मछली पकड़ना रोक देना होगा, वो उस समय फिश को भी हार्म नहीं करेंगे ताकि वो भी अपने रश में ना रहे। जब वो देखती है, अम, मछलियाँ जब, अ, जब मछली वो लोग पकड़ते हैं तो वो लोग अगर वो कुछ फूड्स वगैरह डालते हैं अंदर तो किस तरह वो लोग जल्दी से जाती हैं फूड्स के पास। तो ये इस तरीके से अगर वो फिशरमैन जो है फिश को, वेल्स को हार्म नहीं करेंगे तो वो लोग भी स्थिर तैरती रहेगी चुपचाप, रश में वो लोग भी नहीं रहेगी। And the man gathering salt, जो कि, अ, सॉल्ट गैदर करते हैं, जब लहरें आती हैं सॉल्ट छोड़ देती हैं, चली जाती हैं, तो वो जो है सॉल्ट गैदर करने में वो लोग इतने मग्न रहते हैं, बिजी रहते हैं कि उन्होंने कभी अपने हाथों पर ध्यान नहीं दिया होता है। तो वो ये काम करना छोड़ के अपने हाथ पर ध्यान देंगे। Those who prepare green wars, wars with gas, wars with fire, victory with no survivors would put on clean clothes and walk about their brothers in the shade doing nothing. कह रहे हैं कि जो लोग ग्रीन वॉर करते हैं, वॉर करते हैं गैसेस से, वॉर करते हैं फायर से, और ऐसी जीत का क्या मतलब जहां कोई सर्वाइवर ही ना रहे। World put would put on clean clothes, वो लोग क्या करेंगे इस, जब इस घड़ी में जब मैं ट्वेल्व तक गिनूंगा तो वो लोग को क्या करना है, उन लोगों को क्या करना है, उन लोगों को क्लीन क्लॉथ्स पहनने हैं। क्लीन क्लॉथ्स का मतलब है यहाँ जो आर्मी के ड्रेसेस होते हैं अलग अलग कलर के होते हैं कि भाई आ, मैं पेड़ में छुप जाऊंगा तो पेड़ में पता नहीं चलेगा, आ, मैं पानी में छुप जाऊंगा तो पानी में पता नहीं चलेगा। तो इस तरह के जो आ, कलर्स के उनके कपड़े हैं या फिर वो कपड़े जिन पे खून के दाग लगे हुए हैं, वो सब कपड़े हटाकर वो लोग क्लीन क्लॉथ पहने। And what about their brothers, और अपने साथ अपने भाइयों के साथ, हर देश के लोग आपस में भाई भाई हैं और अपने भाई बहन के साथ वो लोग वॉक करेंगे इन शेड डूइंग नथिंग, और चुपचाप वो लोग छाया में आराम से सिर्फ वॉक करेंगे और कुछ नहीं करेंगे, कोई मार पीट काटा कूटी कुछ नहीं करेंगे। What I want should not be confuse with total inactivity. जो मैं चाहता हूँ उसको टोटल इनएक्टिविटी से कंफ्यूज नहीं करना। मेरा मतलब ये नहीं है कि कुछ इनएक्टिविटी, कुछ एक्टिविटी हो ही ना, मैं ये नहीं कह रहा कि कुछ भी ना करो बैठे रहो। Life is what it is about, क्योंकि लाइफ तो वही है जो लाइफ है। I want no truck with death, मैं नहीं चाहता कि कुछ भी उस समय कुछ भी डेथ की चीज़ें और कुछ ऐसी चीज़ें ना हो। If we are not so single minded, अगर हम सिंगल माइंडेड ना हो, सिर्फ अपने बारे में ना सोचे, about keeping our lives moving और and for once could do nothing, अगर हम लोग एक मिनट के लिए अपना सिंगल माइंडेड होना छोड़ दें, अपने बारे में जो सोच कर हम लगातार बिजी हैं, काम कर रहे हैं और अपने आप को इतने हमने बिजी रखा है कि हम ये समझ ही नहीं पाते कि हम अपने आप के लिए, अपने फ्यूचर के लिए तो जो भी अभी हम कर रहे हैं अपने लाइफ में वो सिर्फ और सिर्फ हमारे फ्यूचर के लिए ही होता है। तो यहाँ पे जो पोइट है वो कहता है कि अगर हम लोग इतने सिंगल माइंडेड ना हो, अपने फ्यूचर को लेके अपने प्रेजेंट में हम जितने बिजी हैं वो हम ना करके कुछ देर के लिए कीपिंग आवर लाइफ मूविंग, जो लाइफ हम मूव कर रहे हैं, and for once could do nothing, बस एक वक्त, बस एक सेकंड मैं चाहता हूँ कि आप अपने आप को वो प्रेजेंट दें जो फ्यूचर के लिए हम जिस तरह भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं और मेहनत कर रहे हैं, उसे एक मिनट के लिए छोड़कर अपने प्रेजेंट में, अपने माइंड को, अपने प्रेजेंट, अपने माइंड और बॉडी को अपने प्रेजेंट में लाकर देखें। Perhaps a huge silence might interrupt this sadness of never understanding ourselves and of threatening ourselves with death. शायद एक ये जो साइलेंस होगा वो इंटरप्ट करेगा इस सैडनेस को ऑफ नेवर अंडरस्टैंडिंग आवरसेल्फ, जहाँ हम अपने आप को हमने कभी समझा ही नहीं, and threatening ourself with death, और अपने आप को हम हमेशा डेथ से डराते रहते हैं। Perhaps the earth can teach us as when everything seems dead and later proves to be alive. और इस समय जिस तरह अर्थ हमें सिखाता है कि अर्थ ने हमें क्या सिखाया कि जब ऐसा लगता है कि सब चीज़ डेड होने वाला है, डेड है, पर later proves to be alive, लेकिन फिर पता चलता है कि नहीं, सारी चीज़ें तो बिल्कुल अलाइव है, सारी चीज़ें जिंदा है। अब ये जो लाइन है इसे बहुत डीपली समझने की ज़रूरत है, क्योंकि इसमें जो पोएट है वो सारी चीज़ों का एग्जाम्पल देता है। जिस तरह सूरज डूबने पे ऐसा लगता है जैसे दुनिया शांत हो जाती है, पक्षी घर को चले जाते हैं, लेकिन अगले दिन फिर सारी चीज़ें लाइव हो जाती है। जिस तरह स्टार्टिंग में अगर मान लीजिए अपने दिल की धड़कन की भी बात करें हम, तो वो किस तरह उठती है और फिर डाउन होती है, फिर उसी तरह उठती है और डाउन होती है, फिर तो उसी तरह डाउन होती है। और इस तरह जब गर्मी का मौसम होता है, तपती गर्मी होती है और सारी जो सारे जो पेड़ पौधे होते हैं वो बिल्कुल सूख जाते हैं, और फिर धरती अचानक से अपना काम करती है, बारिश लौटती है और सारी चीज़ें फिर से अलाइव हो जाती हैं। तो यहाँ पर जो पैब्लो नेरूडा जी हैं वो हमें बताते हैं कि जिस तरह perhaps the earth can teach us, जिस तरह अर्थ हमें बताती है, वो समझाती है कि everything seems dead and later proves to be alive, उसी तरह जब हम यहाँ पर शांत हो जाएंगे एक सेकंड के लिए, तो ये अर्थ हमें बताएगी, समझाएगी कि किस तरह ऐसा लगेगा जैसे हमने अपने आप से दोस्ती की इस शांति में, और हम किस तरह फिर से अलाइव हो जाएंगे नाउ। और ये सारी चीज़ें कैसे हो सकती हैं? Now I will count up to twelve. और अब मैं ये जो पोएट, पोएट है यहाँ, वो पूरी दुनिया से ये कह रहा है, पूरे अर्थ से कह रहा है क्या? Now I will count up to twelve. इतनी चीज़ें बता के वो कहता है किस तरह हम अपने आप को अपने प्रेजेंट में रख के पहचान सकते हैं, जान सकते हैं। पूरी दुनिया जब हम देखेंगे कि अचानक से शांत हो गई है, उसने एक विचित्र अनुभव फील किया जहां हम उस वक्त उन्होंने कोई लड़ाई झगड़ा नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, सिर्फ अपने आप पे ध्यान दिया, और किस तरह हम उस एक, एक प्रेजेंट वक्त में फिर से जीवित हो सकते हैं, proves to be alive. Now I will count up to twelve and you keep quiet and I will go. और क्या होगा, आप लोग चुप हो जाएंगे और मैं चला जाऊंगा। तो ये था हमारा पोएम KEEPING QUIET। काफ़ी अच्छा पोएम था ये। चलिए पोएम के एनालिसिस को देख लेते हैं, क्योंकि हम तो पोएट्री एंजॉय, ऑब्वियसली करते हैं, पर ये तो हम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़े हैं, तो बाकी चीज़ें अब पढ़ेंगे। तो poem is written in free verse. Free verse में यह पोएम लिखा गया है। पोएटिक डिवाइसेस क्या क्या है, तो एजोनेंस क्या है, क्या है, तो prominent sound of O in, इसमें कहाँ कहाँ है, तो now we will count to twelve, not move our arm so much. यहाँ पे हम एसोनेंस देखते हैं। एंड एनाफोरा कहाँ देखते हैं? तो repetition of a word at the start of two or more consecutive lines. कहाँ कहाँ? तो let's not speak in any language, let's stop for one second. Alliteration देखते हैं डब्ल्यू में इन वी विल। सिंबलिज्म देखते हैं using the phrase count to twelve as a measure of time. और मेंटोनमी देखते हैं हम, the word language has been by poet to show different races. जब डिफरेंट रेसेस दिखाने के लिए उन्होंने वर्ड यूज किए हैं। इंजैम्बमेंट देखते हैं, कंटिन्यूड सेंटेंस विदाउट ब्रेक, और कहाँ है वो? एंड, एंड फॉर वंस कुड से लेकर परहैप्स तक और सेल्फ विथ डेथ तक। तो यहाँ पे पूरे में हम देखते हैं कि कहीं भी चीज़ें ब्रेक नहीं हुई और लगातार इन सब लाइनों में लाइनों से चलती गई। पर्सोनिफिकेशन कहाँ देखते हैं? Personified earth by saying the earth can teach us, इस लाइन में हमने पर्सोनिफिकेशन देखा। एक्सटेंडेड मेटाफर, तो when everything seems dead and later proves to be alive. तो यहाँ पर पोएटिक डिवाइसेस हमने इतने देखी, और भी हैं, चलिए देख लें। एलिट्रेशन हमने कहाँ देखा? तो वी विल काउंट, uh, में his heart hands sudden strangeness में। रिपीटिशन देखा without rush without engine. Symbolism देखा तो brothers symbolize mankind, green wars refer to deforestation, wars with gas refer to pollution, clean clothes symbolize change of perspective और shade symbolize protection. Antithesis कहाँ देखते हैं हम? तो एंटीथेसिस देखते हैं हम count to 12 and we will all keep still. Personification, earth can teach us as when everything, यहाँ पर हमने पर्सोनिफिकेशन देखा। पर्सोनिफिकेशन मैंने एक बार यहाँ भी आपको बता दिया है। तो ये था हमारा एक छोटा सा प्यारा सा पोएम जो कि था क्या, KEEPING QUIET। हम अपने अगले वीडियो में अगले पोएम के साथ मिलेंगे। आपके एग्जाम के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक के साथ वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।